दीपा ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो हमारे यहाँ पर अच्छी झमाझम बारिश हो रही है। तो हस्बैंड जी का ऑर्डर आया कि प्याज के पकौड़े बनाइए। तो हम प्याज के पकौड़े बनाने की तैयारी करने लगे हैं। तो आप देख सकते हो, हमने प्याज को पतले पतले स्लाइड में काट लिया है। इनको हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, जिसमें हमें अच्छे से बेसन मिक्स करते बने और सारे मसाले। और हमने ये तीन हरी मिर्ची काट के लिए आप अपने टेस्ट के अनुसार लें, हम अपने टेस्ट के अनुसार मिर्ची ले रहे हैं। अब इसमें हम एक चम्मच अजवाइन मिलाएँगे। अजवाइन को थोड़ी सा क्रश करके मिलाएँगे तो इसका टेस्ट बढ़ जाता है, क्योंकि खाने में बहुत अच्छी लगती है। और टेस्ट के अनुसार हम नमक मिलाएँगे। जितने हमारे पकौड़े हैं उस हिसाब से हम इसमें नमक मिला रहे हैं। और इसमें अब हम हल्दी पाउडर, फिर थोड़ी सा धनिया पाउडर। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे क्योंकि ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं कर रहे हम, लाइट लाइट मसाले यूज़ कर रहे हैं। और हमने आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डाल दिया और थोड़े से इसमें हम जीरे डालेंगे। जीरे का इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसमें जितना हमें बेसन चाहिए उस हिसाब से हम बेसन डालेंगे, क्योंकि हम दो जन के हिसाब से बना रहे हैं तो उसी हिसाब से हम इसमें बेसन मिक्स करेंगे ताकि हमारे पकौड़े अच्छे बन के तैयार हो जाए। तो हमने अपने अनुसार बेसन भी ले लिया है और अब इसमें हम पानी मिक्स करके बेसन को मिक्स कर लेंगे, क्योंकि इससे अच्छे से बन के तैयार हो जाएगा बैटर। तो आप देख सकते हो हमने पानी डाल दिया है, इसको मिक्स करके एक साइड रख दिया है। अब हम चाय बनाना शुरू करते हैं। तो हमने चाय बनाने के लिए पतीली चढ़ा दी है, उसमें पानी डाल दिया, पानी में उबाल आ गया तो हमने चाय की पत्ती डाल दी है। तो इसमें हमने मसाला भी चाय का डाला, वो आपको दिखा नहीं पाए, वो क्लिप कट गई है। और हमने अपने टेस्ट के अनुसार इसमें चीनी डाल दी है। और अब हम दूसरे गैस पे कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें हम तेल डाल देंगे। तो तेल हम सरसों का ले सकते हो आप और रिफाइंड का, हम रिफाइंड ऑयल में बना रहे हैं तो हमने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। अब इसमें हम पकौड़े डालेंगे। चाय भी हमारी उबल गई तो चाय में भी हमने दूध मिला दिया है और तेल भी अब गर्म हो गया तो हम पकौड़े डालना शुरू करेंगे। हम अपने अनुसार डाल रहे हैं पकौड़े, छोटे या बड़े आप दोनों तरह से डाल सकते हैं। इसमें हम अपने अनुसार डाल रहे हैं तो हम चम्मच से पकौड़े डाल रहे हैं, आप देख सकते हो। तो ये ना छोटे हैं ना बड़े हैं, और जितना तेल डाला है हमने उसी हिसाब से हम पकौड़े डालेंगे, ताकि जितने तेल उतने ही पकौड़े डालेंगे तो एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। तो ये बारिश में खाने में अच्छे लगते हैं पकौड़े, इसलिए बारिश में ही ज़्यादा बनते हैं। गर्मियों में तो कोई नहीं बनाए खाए। अभी चल रहे बारिश का मौसम है तो आप देख सकते हो हमारे पकौड़े और चाय बन के तैयार हो गई। हम चाय को भी छान लेते हैं और पकौड़े टमाटर के सॉस के साथ हमने रख दिए हैं। आप लोगों को ये हमारे पकौड़े और चाय की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। हमारे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करा करें। और कभी आइएगा, हम आपको भी चाय पकौड़े बना के खिलाएंगे।